आज की वीडियो में हम बात करने वाले आपके DRDU September की latest recruitment के बारे में DRDU की आपकी latest recruitment आ चुकी है और इसके लिए आप एपलाई कर सकते हो 23 जैनवरी 23 दिसंबर से लेकिन 23 जैनवरी तक ठीक है और इसके लिए आपकी जो eligibility है वो आपके 10th ITI BA, B.com या फिर कोई भी graduation अगर आप आपने qualification 10th से जादा है तो आप इसके लिए apply कर सकते हो आपकी जो इसमें recruitment है वो multitasking staff की recruitment है और इसमें जो आपकी number of frequencies है वो भी काफी जाद है उसी के साथ आपका जो department है वो आपका बहुत ही जादा best है DRDU में एक job होना बहुत बढ़ी बात होती है और बहुत easy होता है DRDU exam क आपके बारे में बता दू किसमें आपके दो exam होंगे एक आपका टायर वन होगा एक आपका टायर टू होगा टायर वन में आपके तीन सब्जेक्ट से questions आएंगे जो कि आपके होंगे मैं बता देता हूं जो कि आपके होंगे general intelligence, reasoning, general awareness, quantitative activity and numerical ability यह आपका screening होगा और उसके बा ठीक है तो यह सभी आपका यह आपको किस तरीके से बढ़ना है क्या crack करना है क्या bookshop को यूज़ करने है वो तो हमारे channel पर आपको पता चली जाएगा और अगर आप हमारे channel पर new हो तो अभी कभी channel को subscribe कर लो और अगर आपने पहले से channel को subscribe किया हुआ है तो make sure कि आपने notification bell December है और आपकी last date इसमें आपकी 23 जन्वरी है और उसी के साथ आपकी जो closing date होगी application की वो भी आपकी 23 जन्वरी ही है शाम 5 बजे तक और आपकी जो exam की date होगी वो आपकी release कर दी जाएगी जब भी आपका exam के सारे form फिल हो जाएगा और आपका exam है कावी जल्दी conduct करा जाएग So make sure आप notification को आप apply करते ही इसके लिए पढ़ने लगे और आप अभी से इसकी preparation स्टार्ट कर दें ठीक है अगर आपने NTPC SSCJ या कोई भी आपने form फिल किया है तो आपको ये form ज़रूर फिल करना है आपको ये नहीं देखना कि ये 10th base पर है ये 12th base पर है ITI का है किस branch का है न अगर मैं आपको इसकी जोइनिंग के बारे में बताऊं तो आपकी जोइनिंग होगी वो आपकी अप्रेल तक इसकी जोइनिंग हो जाएगी आपके दोनों CBT इसमें conduct करा दिये जाएंगे ठीक है इसमें आपकी जो number of frequencies है वो आपकी 1870 number of frequencies है और अगर आप अपने category वाइस काफी जादा vacancies होती है like SC की 163, ST की 114, OBC की 503, EWS की 188, Unreserved की 849 और total 1817 vacancies ठीक है इसका eligibility criteria अगर आप पढ़ना चाहते हो तो मैं उसके लिए गलग से वीडियो मना दूँगा मैंने आपके notification के बारे मताया था अभी 23 दिसम्मर को आपका है इसके लिए अपकी वीडियो मना किस तरीके साब इसको apply कर सकते हो, क्या आपको करना है ठीक है और अगर आप चाहते हो किस exam को किस तरीके से crack करना है, क्या strategy, क्या box use करना है उसके बारे में आप एक वीडियो चाहते हो तो please मुझे नीचे comment करके बताइए उसके साथ वीडियो आपको अच्छे लगी तो इस पे एक like जरू कर देना, share जरू कर देना अपने friends के साथ और चैनल को बिना subscribe करें बिना मत जाना क्यूंकि जब से हमारे चैनल open हुआ हमारे चैनल को approximate one year हो गया है और तब से लेके अब तक हमारे चैनल पर तब से लेके अब तक DRU ने तीन recruitment निका लिए और तब से लेके अब DRU को पेपर आता है, guys आपका जो DRU को पेपर आता है वो बहुत ही simple type of paper आता है, simple question आते हैं, इसी वज़ा से students नहीं वह बहुत ही hard level का पढ़के जाते हैं, वो सभी मैं आपको बताँगा कि DRU को पेपर कैसा आता है, किस तरीके साता है, ठीक है, तो अग इसी के साथ आज के लिए वीडियो में सरफ इतना ही, वीडियो चीले कोई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, फ्यूचर के सभी अपडेट्स के लिए, so with that said, bye bye, take care and all the best.